दोस्तों, बहुत ही स्वागत है आप सभी का आपके प्यारे YouTube channel में। हर बार तरह इस बार भी दोस्तों हम एक नई वैकेंसी के साथ आए हैं। तो आज हम जिस वैकेंसी के बारे में बात करेंगे दोस्तों, उसका नाम जो है National Forensic Science University, जो government of India ministry of home affair के अंतर्गत आता है। इसमें आई हुई फ्रेशर्स वैकेंसीज का फॉर्म कैसे फिलअप करना है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस जो आपको बताएंगे। वीडियो पसंद आता है दोस्तों जरूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इसके साथ साथ दोस्तों आपको हमारे चैनल में और भी डिफरेंट वीडियोस जो है मिल जाएंगे, जहां पे हमने जो है फ्रेशर्स कैंडिडेट के लिए ढेर सारी वैकेंसीज बता रखी है। चलिए दोस्तों बात करते हैं आज की आई हुई नई वैकेंसी के बारे में। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट के बारे में बात करेंगे और यहाँ पे सैलरी वगैरह के लिए बात करेंगे। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे दोस्तों टोटल जो नंबर ऑफ वैकेंसीज है 149 जो है टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं। यहाँ पे फ्रेशर्स एक्सपीरियंस दोनों कैंडिडेट जो है एलिजिबल हैं। जैसे कि बात की जाए असिस्टेंट में, और यहाँ पे कुछ ऐसी पोस्ट है जहाँ पे एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट है। तो हम जो है यहाँ पे फ्रेशर्स कैंडिडेट के लिए बात करेंगे और जानेंगे दोस्तों कैसे जो है फॉर्म को अप्लाई करना है। तो फॉर्म को अप्लाई करने के लिए जो लास्ट डेट यहाँ पे रखा गया है दोस्तों, मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो लास्ट डेट है वो आपका 21 जून मई 2022 जो है लास्ट डेट है। तो अगर आपने अप्लाई नहीं किया तो आप अप्लाई कर दीजिए। यहाँ पे पाँच सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी लिया जा रहा है जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए। बाकी अगर आप एस सी एस टी हैं तो आपके लिए एप्लीकेशन फ़ी वगैरह फ्री में है। चलिए दोस्तों जहाँ पे बताते हैं कि कौन सी पोस्ट के लिए जो है आप फिलअप करेंगे, तो वहाँ पे कोई भी आपको एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट नहीं है, फ्रेशर्स कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो चलिए फॉर्म को अप्लाई करने के लिए देखिए यहाँ पे कुछ ऐसी पोस्ट है, जैसे कि मैं बता दूं असिस्टेंट वाली पोस्ट है, अकाउंटेंट ऑफिसर्स वाली पोस्ट है, ये सारी पोस्ट ऐसी है दोस्तों जहाँ पे कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट नहीं है। तो हम जो इसको कैसे अप्लाई करना है, देखिए सबसे पहले यहाँ पे जो है अप्लाई का ऑप्शन है, इसको आपको क्लिक करना है। इसको जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने देखेंगे एक नया इंटरफेस जो है खुल के आया हुआ है। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं एडवर्टीजमेंट नंबर आ चुका है। अब यहाँ पे देखिए जहाँ पे भी स्टार मार्क्स ऐसे बने हुए हैं उसको फिलअप करना जरूरी है। सबसे पहले आपको जो यहाँ पे पर्सनल डिटेल जो है फिलअप कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन पूछी गई है जो आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर को फॉलो अप करके फिलअप करना है। तो चलिए उसी उपलक्ष्य में हम सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपसे जो है सरनेम पूछा गया है, तो जो भी दोस्तों आपका सरनेम हो आप यहाँ पे टाइप कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका फर्स्ट नेम पूछा गया, फर्स्ट नेम डाल दीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे फादर नेम पूछा गया है, तो आप अपने फादर का नाम यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। ये होने के बाद दोस्तों यहाँ पे मदर का नाम पूछा गया तो अपनी माता जी का नाम जो है यहाँ पे टाइप कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपसे जेंडर पूछा गया है, कौन से जेंडर है। इसके बाद दोस्तों यहाँ से जो है आपको डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ हो आप यहाँ पे कुछ इस प्रकार अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर सकते हो या लिख सकते हो, या फिर आप सिंपल चाहो तो यहाँ पे ऊपर देख रहे हैं आपको जो यहाँ पे ऐसे भी आप कर सकते हो या फिर यहाँ से भी सेलेक्ट कर सकते हो। ये होने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैरिटल स्टेटस पूछा गया, आप मैरिड हैं कि अनमैरिड हैं, इसको आप सेलेक्ट कर लीजिए। ये करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे नीचे आते हो, नीचे आने के बाद आप देखते हो सबसे इसके बाद दोस्तों आपको जो है यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है, जो भी आपका कंफर्म मोबाइल नंबर है यहाँ पे टाइप कर दीजिए। मेल आईडी पूछा गया, मेल आईडी टाइप कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे कैटेगरी नेम आपसे पूछा गया, आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हो वो कैटेगरी यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे नेशनलिटी पूछता है, तो नेशनलिटी में आपको यहाँ पे इंडियन जो है टाइप करना होगा। ये करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप नीचे आते हो तो आपसे जो है कम्युनिकेशन डिटेल जो है पूछा गया है। तो कम्युनिकेशन डिटेल फिलअप करने के लिए जो है आप सबसे पहले अपना कंट्री सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद स्टेट सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे दोस्तों, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है आप यहाँ पे डाल देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको सिटी टाउन जो भी है डालना है, प्रेजेंट एड्रेस लिखना है, पिन कोड लिखना है। अगर सेम एड्रेस है तो आपको यहाँ पे जो है टिक कर देना है, तो सेम एड्रेस जो है टाइप होके यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे अदर डिटेल पूछा गया है, जैसे कि आप पर्सनल डिसेबिलिटी वगैरह है तो आप जो येस नो में जो है यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। ये करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको बेसिक कंप्यूटर नॉलेज होना जरूरी है, तो इसको जो आपको येस करना पड़ेगा। ये करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक्स सर्विसमैन के रिगार्डिंग पूछा गया, अगर आप हैं तो येस कीजिए, अगर नहीं है तो नो करके आगे बढ़ जाइए। अगर आप दोस्तों प्रेजेंटली गवर्नमेंट सर्विस में जॉब करते हैं तो आपको जो यहाँ पे बताना है कहाँ पे करते हैं, अगर नहीं है तो नो करके आग, आगे बढ़ जाइए। इसका दोस्तों यहाँ पे लैंग्वेज पूछेगा आपसे, कौन सी लैंग्वेज जो आप जानते हो, तो यहाँ पे जो आपको बस टिक करना है, हिंदी, इंग्लिश, राइट, स्पीक और रीड पे टिक करना है, जैसे कि यहाँ पे मैं कर रहा हूँ। ये करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एजुकेशन डिटेल जो है फिलअप करना है। एजुकेशन डिटेल में दोस्तों आप जो है यहाँ पे क्वालिफिकेशन डिटेल फिलअप करेंगे। यहाँ पे जो भी है देखिए ग्रेड और परसेंटाइल को जो है आपको कन्वर्ट करना है परसेंटेज के टर्म में। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको बैचलर्स डिग्री जैसे इस क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट है तो वो यहाँ पे ऑप्शन ऑप्शन आ जाएगा, उस ऑप्शन को आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसका यहाँ पे परसेंटेज आप मेंशन कर देंगे, कितने परसेंटेज पाए हुए हैं, क्या डिवीजन था आपका आप यहाँ पे बताएंगे। इंस्टीट्यूट का नाम बताना है आपको, जो भी इंस्टीट्यूट का नाम हो आप अपना इंस्टीट्यूट का नाम यहाँ पे लिख सकते हैं। ये लिखने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे स्टेट मेंशन करना है, कौन सा स्टेट है। ये करने के बाद दोस्तों पासिंग ईयर यहाँ पे पूछा गया, तो जो भी आपका पासिंग ईयर हो आप यहाँ पे टाइप कर देंगे। तो टाइप कर देते हैं, चलिए हम पासिंग ईयर जो भी यहाँ पे हमारा है। ये करने के बाद दोस्तों नंबर ऑफ ट्रायल्स मतलब नंबर ऑफ ईयर्स पूछा गया है, तो लास्ट सीट नंबर वगैरह पूछा गया है, तो आपको जो है जो भी है लिखना है यहाँ पे। इसके बाद दोस्तों लास्ट ट्रायल सीट नंबर यहाँ पे भी आपको जो भी है आपको बताना है। इसके बाद इसको ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपका देखिए आ चुका है जो भी आपने फिलअप किया है। अब यहाँ पे देखिए अगर ये तो आपने ऐड कर दिया, अगर आपने और भी ऐड करना है तो कर सकते हैं। यहाँ पे एक्सपीरियंस अगर आप, आपके पास है तो आपके पास यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, अगर नहीं है तो इसको आप सिंपल छोड़ के आगे बढ़ जाइए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो डिक्लेरेशन है, डिक्लेरेशन में दोस्तों आपको जो है यहाँ पे जो है येस नो में जो है डालना है, सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पे येस सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे सबमिट पूछेगा तो आपको जो यहाँ पे ओके कर देना है। ओके करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे आपका जो फॉर्म है वो सेव हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे आपका नाम आ चुका है। अब यहाँ पे देखिए पोस्ट के बारे में बताया हुआ है, यहाँ पे आपका एप्लीकेशन नंबर जनरेट हो गया है। अब यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट वगैरह आपको अपलोड करना है जो जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। और ये देखिए your application will be consider only valid after mandatory confirmation on this website. ये करने के बाद जो है आपको देखिए यहाँ पे अगर आपको लगता है कुछ यहाँ पे डालना है, अमेंड करना है तो आप कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आप देखिए upload document and photo and signature का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे जो है आपको अपना एप्लीकेशन नंबर लिखना है। यहाँ पे जो है डेट ऑफ बर्थ बताना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे या फिर यहाँ पे कुछ इस प्रकार लिख लेंगे, जैसे कि मैं आपको सामने यहाँ पे लिख रहा हूँ। यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेशन लिख के सबमिट करना है। तो आप देखेंगे आपको फ़ोटो को अपलोड करने का ऑप्शन यहाँ पे पूछेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको देखेंगे आपका जो है एप्लीकेशन नंबर डालेंगे, आप एक बार अपना मेल आईडी भी चेक कर लेंगे, वहाँ पे सारा डाटा जो है भेजा गया है आपको। तो यहाँ पे हमने application number date of birth डाल दिया है। अब देखिए हमने नीचे सबमिट कर दिया है, तो यहाँ पे अपलोड फोटोग्राफ का ऑप्शन आ गया है। तो आप जो यहाँ पे चूज़ फाइल पे जाके फ़ोटो को अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे जो है आपको सिग्नेचर अपलोड करना है, तो ये जो है फ़ोटो अपलोड और सिग्नेचर अपलोड जो आप कर सकते हैं चूज़ फाइल पे जाके। तो चूज़ फाइल पे आप सेलेक्ट करेंगे, जहाँ पर भी आपके सिस्टम में फ़ोटो होगी वो जो है खुल के आ जाएगा, चाहे आप मोबाइल से भरें चाहे जहाँ से भी भरें। तो ये इस प्रकार जो आप यहाँ पे फ़ोटो अपलोड कर लेंगे। इसी प्रकार दोस्तों आपको जो है यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड करना है। यहाँ पे ध्यान रखिएगा साइज़ जो है पंद्रह के बी से कम साइज़ का यहाँ पे होना चाहिए। मान लीजिए दोस्तों अगर आपको लगता है कि होम पेज पे जाना है तो आप जो है सिंपली अप्लाई का ऑप्शन भी जा सकते हो, एडिट एप्लीकेशन है, यहाँ से डायरेक्ट जो आप फोटो को अपलोड कर सकते हैं, कंफर्म एप्लीकेशन है। तो ये फोटो सिग्नेचर अपलोड करने के बाद जो है आपको कंफर्म एप्लीकेशन पे जाना है, तो आपका जो फॉर्म है कंफर्म हो जाएगा। चलिए हम वो करके दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पे देखिए हमने जो है फोटो सिग्नेचर अपलोड कर दिया है। अब यहाँ पे देखिए mandatory document uploaded successfully to confirm your application click here. तो कंफर्म करने के लिए आपको क्लिक यहाँ पे करना पड़ेगा। तो अब देखिए कंफर्म एप्लीकेशन जो हो गया, आप डायरेक्टली यहाँ से भी जाके देख सकते थे, कंफर्म कर सकते थे, नहीं तो दूसरा स्टेप मैंने आपको बता ही दिया कि इस प्रकार आप जो है कंफर्म कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए डेट ऑफ बर्थ इसको सबमिट कर देंगे तो आपका जो है कंफर्म हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे आपसे पूछा गया है आपने कौन सी पोस्ट के लिए फिलअप किया, तो सारा चीज़ आपने फिलअप कर लिया है। अब जो यहाँ पे कंफर्म एप्लीकेशन के लिए यहाँ पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे जो कंफर्म एप्लीकेशन में जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके पास कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है कि एक बार कंफर्म करने के बाद अगर आप इसको ओके कर देते हो तो आपका एडिट नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे ओके कर देंगे। अब जो है ये हमें फ़ी पेमेंट पे लेके जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा इंतजार करना है। ये देखिए आपका कंफर्म एप्लीकेशन हो चुका है। अब देखिए यहाँ से आप प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। यहाँ पे पेमेंट फ़ी करने मतलब पेमेंट को करने के लिए एप्लीकेशन फ़ी के लिए आप यहाँ पे पे फ़ी ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है यहाँ पे ओके करेंगे तो आपका जो है पेमेंट गेटवे जो है खुल जाएगा। यहाँ पे जो है जैसे कि पाँच सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है, तो यहाँ पे जो है आप अपने देख सकते हैं, यहाँ पे आपको अपना मेल आईडी डालना है, जो भी आपका मेल आईडी है, यहाँ पे फ़ोन नंबर डालना है। इसके बाद इसको आपको प्रोसीड करना है। प्रोसीड करने के बाद दोस्तों यहाँ से आप यूपीआई, फ़ोनपे, ये बाकी जैसे debit card, credit card, net banking, wallet के थ्रू जो है यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप चाहते हो तो आप बहुत सारे ऑप्शन जो दिए जा रहे हैं, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे पेमेंट कर लेंगे। पेमेंट करने के बाद आपका हो जाएगा पेमेंट और आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। और आप अगर स्टेटस देखना चाहते हो, यहाँ से अपना प्रिंट आउट एप्लीकेशन प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके प्रिंट भी कर सकते हैं। मान लीजिए दोस्तों आप और भी पोस्ट अप्लाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने देखेंगे यहाँ पे फिर से बहुत सारे इंटरफेस जो है खुल के आ गए हैं। अब आप जो है यहाँ पे सेपरेट अप्लाई कर सकते हैं बाकी अदर पोस्ट के लिए। तो इस प्रकार दोस्तों आप यहाँ पे पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो। ये नॉन टीचिंग पोस्ट आई हुई है। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो जो है आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा है। बाकी दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो जरूर लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ, नई वैकेंसी के साथ। आज के बस इतना ही। Thanks for watching and listening. काफ़ी अच्छी सैलरी जो यहाँ पे दिया जा रहा है, तो अगर आप यहाँ पे इंटरेस्टेड है तो जरूर इस फॉर्म को फिलअप करें। मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। आज के बस इतना ही। Thanks for watching and listening.